नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक होगा शराब पे, मदिरा पे, एक जमाना था जब शराब पीना एक बहुत बड़ा अभिशाप माना जाता था, एक बहुत बड़ी गल्ती मानी जाती थी, लेकिन आज उसको लाइस्टाइल का अंग मान लिया गया है, एक हर रोज क दिनचर्या मान लिगई है, एक नई चीज निकलाई है, सोशल ड्रिंकिंग उसको कहा जाता है, ना कि बहुत सोशल ड्रिंकिंग, बलकि बात यहां तक पहुँच गई है, कि हमको कुछ लोग यह भी बताते हैं, कि शराब पीना अच्छा होता है, तो आए इस विशे में हमक को गहराई से जानना है, सबसे पहली बात जो हमको समझनी है, शराब का जो अच्छाई वाला मामला है, यह बहुत ही कॉंट्रोवर्शल है, एक तरह का उसको प्रमोट करने के लिए यह उसके साथ जोडा गया है, तो वो कैसे काम करती है, बला करती है, उसको हमको तो रेड वाइन की बात करते हैं, हम रेड वाइन के साथ साथ हर तरह का हमने सोचा कि हर तरह की शराब हमारे लिए अच्छी रहेगी, देखे रेड वाइन फैदा जो करती है, वो उन लोगों करती है जो रेड मीट बहुत ज्यादा लेते हैं, वो उसके रेड मीट के साथ जब ब्रेड वाइन लेते हैं तो थोड़ा बहुत उसका पैदा होता है कोई और शराब और बाकी के लोग अगर उसको लेंगे तो हमको उससे नुक्सान ही होने वाला है और उनके अंदर भी वो तभी काम करती है जब उसको बहुत धीमे से बहुत लंबा समय लगा के चुस्कियों में थोड़ा थोड़ा करके लिया जाता है तब तक तो हो काम करती है उसके अलावा शराब हर तरह से जहर है ये हमको समझ के चलना चाहिए वो जो उसके लाब की भी बात होती है रेड वाइन की वो उसमें एक तक होता है रेजवेटरॉल तो वो रेजवेटरॉल तो आप अंगूरों के जूट से भी ले सकते हैं अंगूरों से ही ले सकते हैं उसके लिए शराब के आदत दालना बहुत बड़ी नादानी होगी ये उन लोगं के लिए कह रहा हूँ जो शुरू इसलिए कर बैठते हैं किसे कोई हमको लाब मिलेगा वो लाब बेकार की बात है आप बड़े आराम से अंगूर या अंगूरों के रस से यसा कूछे तो बहुत से फलों से वो लाब उठा सकते हैं शुरू करने की तो बात ही नहीं अब जो पीते हैं उनको कितनी और कैसे पीनी चाहिए उसके बारे में बात करते हैं जो पहली बात हमको समझनी है कि हमारा शरीर खासवर पे हमारा लिवर वो तो एक बून को भी पसंद नहीं करता स्वीकार नहीं करता हमको बाहर से पता नहीं लगता लेकिन वो हमको नुक्सान तो वो भी करता है उसको कैसे हम थोड़ा बहुत मैनेज कर सकते हैं उस बारे में बात की जा सकती है लेकिन ये तैय है कि उसकी हर बूल हमारे लिए जहरीली है दिखकत यह है कि एक तो हमारा जो लिवर होता है वो इतना strong अंग है, इतना मजबूत है कि शराब जैसी जहरीली चीज को भी वो दसियों, बीसियों साल तक बरदाश्ट करता रहता है तो हमको अंदर-अंदर डैमेज होता रहता है हम उसको देख नहीं पाते और जो हम देख भी पाते हैं वो इतना late आता है कि हम उसको समझ नहीं पाते के दो कहते हैं कि हम तो अब आदी हो गए हैं अब हम अपने इसको बरदाश्ट करने के लाइक हो गए हैं सबसे फेदे हमको उसके बारे में समझ लेना चाहिए कि लाइक वाइक कोई नहीं होता ऐसा है कि हमारे शरीर में कोई भी अनुचित तत्व जब जाता है तो उसको अपने शरीर से नुकसान करने पर बचाने के लिए हमारे अंदर जो हमारी आमी होती है, हमारा इम्यून सिस्टम होता है हमारा इम्यून सिस्टम हमको उससे बचा के लगता है आपने देखा होगा जब भी कोई पहली बार शुरुवात करता है पीने की, तो आपका इम्यून सिस्टम बहुत जोर से आपको बचाता है, वो प्रोटेस्ट करेगा, आपको तविद खराब होगी, शायद उल्टी आएगी, बहुत गरबढ होगी, यह हमारा जो रेक्शन होत इसलिए कि आपका इम्यून सिस्टम उसको पसान बिल्कुल नहीं करता है, अब आप इम्यून सिस्टम को अपने घर में जो आपने गार्ड डॉग रखे हो हैं जैसा समझे, माली जे आपने चौकी दारी पर घर में कुत्ते पाले हुए हैं, तो जब भी कोई चोर, उचका, डाकू वहां पर आएगा, तो कुत्ता भाग चोर से भॉंकेगा या उसके पीछे जाएगा, अब माली जे कि आपके घर में चोर आए, आपके कुत्ता भॉंका और आपने उन चोरों को पकड़ लिया, भगा दिया, कुत्ते को शावाशी दी, या कुछ खाने को दे दिया, तो इतनी अकल उसमें भी होती है कि अगली बार फिर वो और चौकस होके आपके घर की रखवादी करता है, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि माली जे आपके यहां चोर आए, आपका कुत्ता भॉंका, और आपने बजाए चोर को भगाने के कुत्ते की ही पटाई करती, कि भ मालीजे, आप दूसरे दिन भी पिटाई कर देते हैं, तो अब उसकी आवाज और कम हो जाएगी, मालीजे कि यह 15-20 दिन तक यही होता रहता है कि हर बार कुत्ते को सजा मिल जाती है, तो एक दिन फिर कुत्ता कहेगा कि मेरा भॉंकना गलत है, मैं क्यूं परेशान हूँ, आराम से सोते हैं, घर में चोर आएंगे, वो कुछ नहीं चाहेगा, बिलकुल यही हमारे साथ होता है, जब हम शराब पीना शुरू करते हैं, आपने देखा होगा, आम लोगों के साथ क्या होता है, कि 16-17 की उमर में, खासवर तो जो हम स्कूल को पास करते हैं, तो पहली ब उन सिस्टम में भी ठीक है, अनफॉचनेटली आम आदमी को यह पता नहीं होता, उसके साथ ही खास और जो सीनियर्स होते हैं, वो कह देते हैं कि भई अभी तुम बच्चा हो, तुम शराब पीने के लायक नहीं हो, अब आपको मालूम ही है, उस उमर में कोई भी बच्चा क कहा गया, तो वो उसे कोई लसन सीखने की बजाए, वो कहता है कि कल फिर कोशिश करूँगा मैं, अगरे दिन वो दुबारा पीता है, इस बार भी रेक्शन होता है, तीन चार दिन तक उसको रेक्शन जब होता रहता है, तो उसको सुनने को ही मिलता रहता है कि तुम सुनते हैं, अब वो आपको बताना बंद कर देता है, यह समझ पाने की बजाए कि हमने अपने पूरे के पूरे सिस्टम का सत्यानास कर दिया, हमारे मित्र हमको एंकरेज करते हैं कि हाँ, अब तुम जवान हो गए या तुम को शराब पीनी आ गई, यू किन होल्ड यूर ड करीद कर सबसे स्ट्रॉंग अंग, सबसे ज्यादा मजबूत अगर कोई भाग है तो आपका लिवर है, तो अब ये सारी मुसीबत जो आप डाल रहे हैं अपने उपर, ये अब आपके लिवर को छेलनी पड़ेगी, आप महीना भर पीते रहे हैं, अब लिवर क्योंकि इतना स्ट्रॉंग है, आपको ना तो किसी तरह की कोई दर्द या तकलीफ होगी, और ना ही किसी मेडिकल रिपोर्ट में आएगा, और आप समझेंगे कि हाँ साब हम पीने के लाइक हो गए, लेकिन अंदर अंदर डेमेज हो रहा है, पहले एक परसंट, फिर दो परसंट, काफी और ये खराब हो जाता है, एक हद से ज्यादा खराबी आ जाती है, तब जा के हमको तरह-तरह के दर्द या कुछ अमेडिकल रिपोर्ट में हमारी खराबी आनी शूरू होती है, डेमेज हो चुको होता है, लेकिन क्यों कि यह तब तक हमको आदत परचुकी होती है, तो हम इसको भी नोर कर जाते हैं हलांकि अगर हम उस स्टेज पर भी वापस हो जाएं रुख जाएं तो हम काफी हद तक इसके जो दुश परिणाम है उससे बच सकते हैं लेकिन हमारे यार दोस्त कहना शुरू कर देते हैं रहे नहीं तुमको नहीं पता दो पैक तो बहुत अच्छे होते हैं सोशल डिंकिंग तो कर लेनी चाहिए खाना अच्छा खाते हैं तो इसमें कुछ नहीं होता यह सब बातें होनी शुरू होती है लिवर कितना बर्दाश करेगा एक हद के बाद जब हमारी यह गल्ती बढ़ जाती है तो फिर आपको देखे ही होगा कि सिरॉसिस अफ लिवर वारा हो जाता है तब फिर ठीक करना बहुत असंबब हो जाता है बदकिस्मती से इस तरह की हारत तो कुछ कम लोगों के साथ होती है कि बिल्कुल लिवर खराब ही हो जाए लेकिन आम लोग भी जो तुछ से कम भी पीते हैं नुकसान उनको भी जेलना पड़ता है मैंने बात की कि लिवर हमारे शिरी का सबसे मजबूत अंग तो है इसके अलावा सबसे ज़्यादा काम भी यही करता है आप हैरान होंगे कि शरीर के 500 से ज़्यादा फंक्शन्स आपका लिवर कंट्रोल करता है अब अगर वो 1 परसंट या 2 परसंट या 5 परसंट खराब होता है तो आपके ये 500 फिर 500 फंक्शन्स धीरे धीरे अफेक्ट होना शुरू हो जाते हैं खराब होना शुरू हो जाते हैं तो ये कभी भी इस गलत प्वेमे में मत रहिएगा कि इससे हमको नुक्सान नहीं होगा ये तो नुक्सान करेगा ही आपको इससे आप बच नहीं पाएंगे इसी भी कीमत में जितना जादा पीते हैं उतना जल्दी नुक्सान होगा ये हमारे शरीर की खूबी है कि इतने दिनों तक उसको बरदाश्ट कर लेता है ये नहीं कि असर नहीं हो रहा लेकिन वो आपके आँखों में नहीं आ रहा आपने बहुत से केस देखे होगे जिन्होंने शराब पीपी के अपनी तब्यत खराब कर ली हो लेकिन ऐसा केस नहीं आया होगा कि अभी कल पीनी शुरू की और आज ही तब्यत खराब हो गई हो शराब जैसी चीज को भी वो दसों बीसों साल तक बरदाश्ट करता है तो हमको ये देखना है कि जहां तक अवाइड कर सकें पहले तो आप हाथ ही मत लगाईए लेकिन अगर आप लगा भी रहे हैं मजबूरी है तो उसके बारे में कैसे उसके डैमेज को या उसकी परेशानी को कैसे मिनिमाईज करना है उसके बारे में हमको बात कर लेनी चाहिए एक तो कॉलिटी हमेशा अच्छी लें आपने ये भी देखा होगा कि घटिया शराब जल्दी असर करती है जितनी वो तेज होगी उतना ही उसको लिवर पे अटेक जादा होगा बाकी की चीज़ें डैजिस्टिव सिस्टम से घूमती हैं धीरे धीरे अंदर पहुंचती है शराब को आपका पेट कहता है कि हमारे बसका रोग नहीं है वहां पे डैजिस्टिव पोर्टल्स होते हैं उनके जरी ये सारा लिवर पे डाल दिया जाता है इसलिए आपने देखा होगा कि उसका सबसे जल्दी असर किसी चीज़ का अगर हमारे शरी पे पढ़ता है तो शराब का पढ़ता है तो अच्छी वाली ली जाए लेकिन कितनी देर में आप उसको अंदर पहुंचाते हैं उसका बहुत बढ़ा मात्रा अगर आपको वाकई अपने लिवर को बचा के रखना है तो आपका पमूला ये होना चाहिए एक तो छोटा लेना है जब भी पैग आपका जितना छोटा ले सकें उतना छोटा हो सबसे बड़ी बात ये है कि वो छोटा पैग भी जिसमें बहुत पानी पढ़ा हुआ है उसको आपको नर्स करना है यानि धीरे धीरे अगर आप उसको 75 मिनट में पीते हैं तब तो आपका लेवर उसको मेटेबलाईज कर सकता है अगर आपने 70 मिनट में भी पिया तो वो अंदर आपके नुकसान पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा दुर्भाग्यवश होता ये है कि 75 मिनट में तो हम पूरी बोतल पीना चाहते हैं और साथ में उसको ना सिर्फ कम पानी तो बाती छोड़िये नीट पीने का बड़ा हमको लगता है कि नीट पीना कोई बहादुरी की बात है ये बहादुरी की बात नहीं है बेवपूफी की बात है जब हमको पता है कि वो जहर है तो वो हमको सोचना होगा कि हम इसको जान बूच के क्यों अंदर डालने हैं शराब को पीना ऐसे ही होगा जैसे जान बूच के आप अपने घर में चोर उचक के डाकूं को आने का मौका दें वो तो नुकसान करके ही जाएंगे आप बच नहीं सकते तो ये धीमे पीना हमको मजबूरन सीखना ही पड़ेगा अगर हम पीने की गलती कर रहे हैं तो देखे ना जातर लोग तो ये कहते हैं कि हम कोई शराबी थोड़े हैं हम तो सिर्फ सोशल ड्रिंकिंग करते हैं तो अगर आप सोशल ड्रिंकिंग करते हैं तो फिर सोशल तरीके से पीजे ना आपको पार्टी में रहना है हाथ में गलास लेके घुमना है तो फिर आप पीने की यलबाजी क्यों करते हैं उसको आप देरे देरे लेंगे तो लिबर उसको झेल पाएगा दूसरा इसके साथ उतने ही महत्पून ये है कि आपकी बाकी की जो खाना पीना है वो बिलकुल उचित होना चाहिए आप ये नहीं कर सकते कि इधर शराब भी आप पी जाएंगे और आप खाना भी साथ में अगर गरबढ़ होगा तो उसका नुकसान और जादा बढ़ जाने वाला है और आप उसको अब्डॉब नहीं कर पाएंगे तीसरी बात ये होती है कि आप दिन में किस समय पी रहे हैं अब आप शाम को थोड़ सा डिंक ले देते हैं तो चलेगा लेकिन अगर आप सोचते हैं कि आप सुबह से लेके शाम तक पीते रहेंगे तो उसको शिरील परदाश्ट नहीं कर पाएगा ये हमको संभल के रहना चाहिए उसके बारे में और एक इस बात का भी बहुत बड़ा फर्क पड़ता है कि आप किस स्टेज पे उसको पी रहे हैं दुनिया में जायतर क्या होता है कि ड्रिंकिंग जो है वो आफ्टर डिनर अक्टिविटी है पहले वो लोग सापर निप्टा लेते हैं उसके बाद बैठके अपना यह है दो पैग लेकि जो जैंड सूते हैं वो अपना अलग कमरे में चले जाएंगे पीने के लिए हमारे यहां खाना सर्व होने से पहले पहले उसको निप्टा दिया जाता है तो उसको पेट खाली होता है तो शराब हमारी जो इंटरस्टैंडल लाइनिंग है उस पे कहीं गुना ज़्यादा नुखसान करता है तो यह आपको एकससाइज की जरूरत है फिजिकल मुवमेंट की जरूरत है वो भी आपको उसके साथ जोड़के रखनी होगी अगर आपका फिजिकल मुवमेंट वीक है तो फिर यह शराब आपको और जागा नुक्सान करेगी तो हम कम शब्दों में कहें तो पहली बात ये कि आपको इससे जहां तक हो सके बचना चाहिए कभी भी ये सोच के नहीं चलना चाहिए कि ये मुझे किसी तरह का लाब करेगी और अगर फिर भी मजबूरन इसको आप करी ही रहे हैं तो इसको इस धंक से लें कि ये आपके उपर कम से कम नुकसान कर सके एक बार बार दोहराना चाहूँगा कि इसकी एक बूंद भी हमारे लिए जहरी ली होती है हम बाकी के खानों तक को ध्यान पूर्वा खाना चाहते हैं रोटी, दाल, सबजी भी कैसे खानी चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं, होलिस्टिक हीलिंग में, क्योंकि वो भी हमको नुक्सान करते हैं, तो ये तो इतनी ज्यादा खतरनाग अपने आप में है, कि आप किसी भी तरह से इसको लेंगे तो बरबाद होंगे, वो जो भी भी इस प्रोपेगेंडा में मताईएगा कि इसका कोई हमको लाब होने वाला है, या इसका जरूरी है, और सच पूछे तो एक बात और भी देखिएगा, शुरू में, अगर आप सोशल गैदरिंग में भी हैं, तो चूंकि हॉस्पिटालिटी में दूसरे को समझाना या नहीं, लीजिये साब, हमको फ्रूसक जोर लगाना, क्योंकि हमारा फैशन है, इसलिए लोग कहेंगे जरूर, लेकिन अगर आप सक्ती से मना करते हैं, तो भी वो कहेंगे, पर मन में आपकी इज़्यत ही करेंगे, मुँपर सब यह कहते हैं, कि हमारे साथ नहीं रहोगे, त लेकिन यह सब कहने की बाते हैं, आपने भी देखा होगा, कि आप ही कि कोई मित्र अगर सक्ती से मना करते हैं, तो पीठ पीछे उनकी तारीफी होती है, तो इस सोशल प्रेशर में आके पीने की जरूर नहीं है, बाकि यहां हाथ में लेके घूमने का तो उसमें आप किसी ज ग्लास लेके घूमेंगे, तो ऐसा कोई इसको एक स्क्रीम के तार पर मत यूज कीजे, जरूरी हो जाता है, बहुत से लोग हैं, जो पबिक लाइफ में हैं, और हाथ भी नहीं लगाते हैं, मुझे एक आमी जैरल जाना करते थे, तो बड़े कटर तौर से वो शराप से बच बेवकुफियां करने के लिए शराप पीने की जरूरत नहीं, मैं वैसे ही कर लूँगा, तो जिसने मना करना है, वो कहीं भी मना कर सकता है, आपके अंदर वो सोशल स्रेंग्थ होनी चाहिए, कि मैं इसको हाथ नहीं लगाऊंगा, हाँ, अगर आपका पहले से ही मन है, तो फिर आपको बीस बहाने त्यार रहते हैं कि मैं इस वएसे पीता हूँ, इस वएसे पीता हूँ, ये मान के चलिए, ये आप अपने घर में खुद साप उसाने के ये बिच्चु उसाने का काम कर रहे हैं, इससे आप जितना बच के रहेंगे, उतना हमारे लिए अच्छा झाल